हलो बच्चो नमस्ते कैसे हैं आप सभी लोग सब लोग अच्छे है ना चले बहुत अच्छी बात है तो आज के इस वीडियो में हम लोग कौन सा कोश्चन करने वाले हैं तो यहां पर हम करने वाले हैं exercise 5.2 का question number 11 ठीक है question number 10 तक हमने already complete कर लिया है अपने पिछले वीडियो मे हैं तो जिन्होंने भी वीडियो नहीं देखे हैं जाकर के आप लोग प्लेलिस्ट में सारे वीडियो को देख लीजेगा ठीक है आपका mathematics part 1 और part 2 complete हो चुका है इसके अलावा अगर आपको accounts के study करनी है तो वो भी आप लोग कर सकते हैं accounts के भी सारे chapters मैंने करवाए हुए है तो प्लेलिस्ट में जाहिए वहाँ पर आपको सारे chapters मिल जाएंगे ठीक है तो चलिए अभी देरी ना करते हुए हम लोग अपने question को देखते हैं तो यह है बच्चों आपका question number 11 देखो इसमें क्या क्या information दी गई है तो डॉर्बीज बावलीज प्राइज इंडेक्स नंब और फाइज पूर रेस्पेक्टिवली मतलब क्या होता है बच्चों एक और में जैसे कि डॉर्बीज बावली पहले आना तो पहला वाला नंबर मतलब क्या यह डॉर्बीज बावलीज प्राइज इंडेक्स नंबर है ठीक है तो यहां पर हम लिखते है इस तरीके से यह कित आपको पिछले आने चाहिए दीक है और फिर उसके बाद ऑना होता है किस से प्लस प्लस प्राइब की सब्सक्राइब, तो प्लस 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 इन्ड memor है अब यहां आ यहां से, अСпिल भी लेना चाहिए तो किसे निकाला चाहिए चलिए हम लोग न लास्पियर्स या फिर दोनों में से आप किसी का भी value यहाँ पर निकाल सकते हो तो एक काम करते हैं यह जो लास्पियर्स price index number है इसका value हम लोग निकालते हैं तो इसके लिए हमें क्या करना होगा देखिए यह जो है ना passes price index number इसको हम इस साइड बुलाते है जब यह इधर आएगा तो बच्चों क्या हो जाएगा 10 से मतलब यह minus में हो जाएगा यह इधर plus में है जब इस साइड आएगा तो minus में हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पर क्या होगा एक मिनिट हां passes price index number 10 minus passes price index number which is equal to last year's price index number ठीक है इसे हम लिखेंगे equation number 1 करके देखो सही से पहले इसको लिखिएगा last year's price index number which is equal to 10 minus passes price index number और इसे आप लोग लिख दीजिए equation number 1 ठीक है अभी हम लोग क्या करने वाले हैं तो एक और formula हम लोग जानते हैं क्या जानते हैं कि इसके प्लेस पर यही रहने दो ठीक है उसके बाद यह देखो last year's price index number हम जानते हैं देखो यहां पर हमने इसका value निकाला था बताओ कितना आया था 10 minus passes price index number तो यहां पर इसके प्लेस पर हम क्या लिखेंगे 10 minus passes price index number इस तरीके से ठीक है यह हमने कहां से लिखा बच्चो तो equation number 1 से लिखा ना तो आप इसका reason लिख क बता सकते हो कि from equation number 1 ठीक है from equation 1 अब क्या किया जाए तो देखिए आप लोग को बताती हूँ पहले तो आप एक काम करो यह जो root है ना root को हटाओ सबसे पहले तो root के से हटेगा बताईगे क्या करना होगा square root करना होगा square root नहीं square लेना होगा क्योंकि देखो जैसे कि यहां पर करने वाले हैं ठीक है तो चलिए square कर देते हैं यहां पर लिखते है squaring both sides to both sides है कि जब आप square करेंगे तो यहां पर क्या हो जाएगा 4 का square 4 का square क्या होता है directly कर देते 16 और यहां पर अगर हम square करेंगे तो यह जो root है यह यहां जाएगा तो डिरेक्ली आप लिख दो पासेस प्राइस इंडेक्स नंबर इंटू यहां पर क्या है 10 माइनस passes price index number ठीक है ना अभी क्या करना पड़ेगा पता है आप लोगों को देखिए ये जो है बच्चो passes price index number इसका multiply हम लोग ये वाले bracket में करेंगे तो इसका multiply 10 में भी होगा और इसी का multiply इसमें भी होगा तो चलिए करते हैं आगे क्या लिखेंगे 16 which is equal to जब इसका multiply हम 10 में करेंगे तो क्या होगा passes price index number into 10 यहाँ पर है minus का sign तो minus आएगा और फिर passes price index number ऐसे into passes price index number ठीक है देखो यह वाला यहाँ पर आया ना यह वाला इसके साथ आगया दोनों का multiply ठीक है अभी हम लोग क्या करने वाले पता है आप लोगों को ऐसे रख करके जब आप solve करोगे ना तो बहुत जादा आपको confusion होगा इसके लिए आप लोग एक काम कीजिए यह जो पासिस प्राइस इंडेक्स नंबर है ना इसको आप लोग एक्स बान लेते हैं तो यहाँ पर हम लि लिए यहाँ पर क्या आएगा देखो इसके प्लेस पर भी है तो क्या हो जाएगा बच्यों ध्यान से समझेगा यहाँ पर 10X माइनस X x square इसको सही से लिखिए तो चलिए सही से लिख देते यह माइनसस से इसको इधर भुला लेंगे तो प्लस स्क्वाइर हो जाएगा जब यह इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा और यह 16 तो पहले से है तो यहां पर हमने लिख दिया प्लस स्क्वाइशन हमारे पास आ चुका है तो इसे कैसे सॉल्व करना है आप जानते ही है यहां पर इसको फैक्टराइजेशन मेथट से सॉल्व करेंगी तो देखें कैसे होगा एकस स्क्वाइर माइनस 10 एकस प्लस 16 देखो बच्चों यहां पर क्या है 16 तो 16 के हमको ऐसे दो फैक्टरस बताने है जब ही हम लोग मल्टिप्लाइ करें तो 16 मिले और प्लस या माइनस करने पर क्या है माइनस 10 आए तो ऐसे दो नंबर्स कौन से हैं यह हो सकते ना यह 8 और 2 दोनों भी माइनस में क्यूंकि देखो 8 टू सा 16 है ना इन दोनों का मल्टिप्लाइ करेंगे तो प्लस 16 आएगा और माइनस 8 माइनस 2 मिल करके माइनस 10 हो जाएगा तो क्या लिखोगे प्लस 16 इस में से हम क्या कॉमनल ले सकते एक्स को ब्रैकेट के अंदर आएगा एकस माइनस 8 पता है ना आप लोगों को कैसे होगा और यहां पे विच इक्वल टू आप 0 लिखना देखो मैं भूल गई थी यहां पे जीरू लिखना तो मतलब लिखना ही है ना क्योंकि इधर से हमने इन सभी को बुला लिया तो इधर क्या बचा इस साइड में जीरो बचा ठीक है विच इक्वल टू जीरो अब क्या किया जाए तो देखिए X-8 X-8 तो इसको हम लोग एक बार ही लिखेंगे फिर X-2 है ना हमने क्या किया बच्चो यह जो X-8 है ना इसको हमने common ले लिया ठीक है फिर X-2 को एक में करके लिख दिया विच इक्वल टू जीरो अभी हम क्या करेंगे ऐसे लिखेंगे ना X-8 विच इक्वल टू जीरो और X-2 विच इक्वल टू जीरो यहां से देखिएगा आपको X का value मिलेगा minus 8 को उधर लेंगे तो plus 8 और minus 2 को उधर लेंगे तो plus 2 हो जाएगा ठीक है तो देखिए यहां पर हमें X के दो values मिले हैं यानि कि passes price index number हमें क्या-क्या मिला एक तो हमें 8 मिला दूसरा क्या मिला बच्चो 2 तो देखो मैं यहां पर लिखती हूँ therefore passes price index number which is equal to 8 और 2 मतलब 8 या फिर 2 ठीक है हमें क्या-क्या बताना था हमें passes price index number बताना था और last year's price index number बताना था ना तो passes price index number तो आ चुका है अभी last year's की बात करेंगे तो वो हमें कैसे मिलेगा यह वाला जो आपको equation दिख रहा है ना इसमें आप एक काम करो यह जो values हमें मिले हैं इन्हें हम पूट करते चाहेंगे ठीक है तो देखे बच्चो अगर मैंने यहां पर हमें पूरा अच्छे से लिख करके बताना पड़ेगा यहां पर लिखते हैं कि इफ passes price index number which is equal to 8 यानि कि अगर हमने इसको 8 माना तो फिर हमें last year's price index number कितना मिलेगा देखो इफ पासे इंडेक्स नमबर विच इकवल टू एट डिन कि लासप यह प्राइस index नमबर क्या हो जाएगा देखो यह equation में पुट कीजिएगा क्या है देखो 10 माइनस पासे प्राइस इंडेक्स नमबर बताइए कितना हमने लिए आप लिया है तो 10-8 करेंगे तो कितना ऐगा बच्चो यानि कि अगर हमने इसको आट वाना तो फिर लाज़स प्राइस इंडीक्स नंबर के आएगा टू आए गा ठीक है यह फिर आप ऐसे करके लिखो और एफ अगर हमने पासिस प्राइस इंडेक्स नंबर को तू मान लिया क्योंकि दो दो वैल्यूस हमें मिले ना या तो यह यह तो अगर हमने इसको आठ वाना तो इसका अंसर कितना आएगा मतलब इसका वैल्यू कितना आएगा तू और अगर हमने पासिस प्राइस इंडेक्स नंबर पांसेसप्राइस इंडेक्स नमबर को हमने इधर क्या माना है तो जब हम मेंस करेंगे तो कितना आएगा बच्चोente तो Давай यह alright यह भी हो आसर हो सकता है यह या नी होग अप लोग पांसे olives इंडेक्स नमबर को मानेंगे टो नहीं एट तो सब कुछ complete है बस आप लोग पढ़ाई कीजी अच्छे से और अच्छे-च्छे मार्क्स लेकर कर आई है तो चलिए चलते हैं और आप लोग को बताना चाहती हूं जिन्होंने भी टेलिग्राम चैनल को नहीं जोइन किया है आप जरूर कर लीजिए का क्योंकि वहां पर जो लोग टेलिग्राम चैनल से जुड़ जाएं और अगर आप चाहें तो इंस्टाग्राम पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ठीक है चलिए चलते हैं गुडबाए अब्रिवान